Bhupesh Baghel जी, जो आपका मॉडल जिसका जिक्र हम बार बार करते हैं वो पब्लिक वेलफेयर ओरिएंटेड गवर्नेंस, यानी कि जनता का जिसमें सबसे बड़ा फायदा हो, उस पर बेस्ड है, अगर मैं गलत नहीं हूं तो। अब ऐसे मॉडल में क्या होता है कि आ, सरकार जनता को बहुत कुछ देने के वादे करती है, कई चीज़ें जो होती हैं वो फ्रीबीज भी कही जाती हैं। अब ये जो फ्रीबीज है ये रेवड़ी कल्चर के नाम पर बड़ा चर्चा में है आजकल। तो रेवड़ी कल्चर और जैसे कि प्रधानमंत्री ने बहुत खुलकर कहा है कि प्रदेश की सरकारें बहुत कुछ फ्री में बांटने का वादा कर देती हैं जिससे देश की अर्थव्यवस्था को ठेस पहुंचेगी भविष्य में, उसके मद्देनजर आपका क्या कहना है रेवड़ी कल्चर पर?
मतलब जैसे प्रीति जी आप जो बोल रहे हैं रेवड़ी का मतलब मैं यही समझ रहा हूं कि विदेश से काला धन लाएंगे, सबके खाता में पंद्रह पंद्रह लाख रुपए जमा करेंगे, शायद यही रेवड़ी होगा।
हाजिर जवाब तो आप हैं ही सर।
और बहुत सारे होंगे, एक उदाहरण मैंने दिया।
<laughs> जी।
लेकिन मैं बहुत, देखिए ये रेवड़ी कल्चर की बात कर रहे हैं, लेकिन हम लोग जो कार्यक्रम किए हैं बहुत गंभीरतापूर्वक बात मैं कर रहा हूँ कि हम लोग गांधी के रास्ते पर चलने वाले लोग हैं। और गांधी जी ने क्या किया, श्रम का सम्मान की बात उन्होंने की। पूरे जीवन में उन्होंने देख, उसका जीवन आप देखेंगे तो श्रम का सम्मान करते हुए दिखाई देंगे, चाहे वो मजदूरों के साथ खड़े हों तब, चाहे वो कारीगर के साथ हो तब, चाहे बुनकर के साथ हो तब, चाहे किसान के साथ हो तब, चाहे वो, वो जूता चप्पल बनाने वाले के साथ खड़े हो तब, वो तब भी उस श्रम का सम्मान करते हुए दिखाई देते हैं। और Chhattisgarh में हम लोगों ने वही किया, जो मेहनत कश लोग हैं उसका सम्मान करने का काम किया, जो किसान है उसका सही उप, उसका उपज के दाम देने का काम हमने किया है, लघु उपज संग्राहक है उसको दाम देने का हमने काम किया है, और गौपालक हैं उसको गोबर से भी कैसे पैसा कमाया जा सकता है ये Chhattisgarh ने पूरे दुनिया को बता दिया है। गोबर से भी पैसा कमाया जा सकता है, ये तो Chhattisgarh ने बताया है। तो हम गोबर भी बीनने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी, वर्मी कंपोस्ट बनाने के लिए मेहनत करना है।
बिल्कुल।
तो हमने वो सब काम किया है जिससे लोग श्रम करें और श्रम का सम्मान हो, और ये गांधी जी का रास्ता है। और यही बात राहुल गांधी जी कहे कि सबका आय बढ़ना चाहिए। आय कैसे बढ़े, मतलब फ्री में बांट दो उसे आय, आय तो बढ़ जाएगा, लेकिन उसकी आदत बिगड़ जाएगी। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, यदि किसान है, किसान यदि मेहनत कर रहे हैं उसकी कीमत मिलना चाहिए। नौ हज़ार रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से आदान सहायता हम दे दे रहे हैं राजीव गांधी के नाम से। तो किसान, उसकी फायदा क्या हुआ, 2017 में आप बात करें तो 12 लाख किसान थे, 18 आते आते 18 में 18 लाख किसान थे, और हमारी सरकार बनी उन, 19 में वो संख्या बढ़ी 20 लाख, फिर 21 में 22 लाख, और आज 26 लाख किसान हैं। मतलब यदि हमारी सरकार से शुरुआत के दिन तुलना करें 18 लाख से तो आज 26 लाख किसान हैं, और भारतीय जनता पार्टी के यदि करें तो 12 लाख से आज 26 लाख, मतलब दो गुना से ज़्यादा खेती की तरफ लोगों को रुझान बढ़ा।
तो लोग जो गांव शहर में थे, ये रिवर्स माइग्रेशन हुआ कि शहर से गांव की तरफ लौटे लोग, और 26 लाख किसानों को अभी हम लोग जो 1750 करोड़ रुपया 20 तारीख को ही हम लोगों ने दिया है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो मेहनत कर रहे हैं लोगों को, हम मेहनत कर रहे हैं तो हमको सम्मान मिल रहा है सरकार की तरफ से।
एक और जी, आप ये रिवर्स।
ये रेवड़ी की परिभाषा में हमारा नहीं आता और ये भारतीय जनता पार्टी वाले यही कर रहे हैं। तो क्या मैं भारतीय जनता पार्टी के साथ, साथियों से कहना चाहता हूं कि यदि किसानों को मैं उसका समर्थन, समर्थन मूल्य जो उत्पादन लागत है उसकी कीमत दे रहा हूं, क्या उसको रेवड़ी समझते हैं? क्या जो लघु वनोपज संग्राहक है उसको मैं 4000 प्रति मानक बोरा दर से तेंदूपत्ता की कीमत दे रहा हूं, तो वो क्या रेवड़ी है? क्या वो जो ज़रूरतमंद लोग हैं जिसकी बिजली की ज़रूरत है और आधा, आ, आधे दाम पे घरेलू बिजली मिल रहा है, वो क्या रेवड़ी श्रेणी में है? या वो गरीब लोग जिसको परिवार चलाने के लिए अनाज की ज़रूरत है और 35 किलो प्रति परिवार हम दे रहे हैं, उसको रेवड़ी श्रेणी में रखते हैं। यदि ऐसा कर रहे हैं तो भारतीय जनता पार्टी किसान के विरोध कर रहे हैं, मजदूर के विरोध कर रहे हैं, गरीब के विरोध कर रहे हैं और घरेलू महिलाओं के विरोध कर रहे हैं।